आज आप सीखेंगे कि Excel पर शॉर्टकट की से जूम इन और जूम आउट कैसे करते हैं। उसके बाद बताऊंगा कि शॉर्टकट का यूज़ करते हुए autofit to content कैसे करते हैं। फिर बिना माउस के symbol को इंसर्ट करना बताऊंगा। तो बिना देरी किए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों, पहले तो हम बिना माउस के Excel ओपन करेंगे तो अपने कीबोर्ड से Win + R को प्रेस करना है। इसके बाद इस डायलॉग बॉक्स में Excel टाइप करके सिंपली इंटर प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर देखिए Excel ओपन हो चुका है। इसके बाद दोस्तों, अगर आपको इस Excel के पेज को थोड़ा जूम करना है तो आप माउस से करते होंगे, लेकिन नहीं, माउस को बिल्कुल ना टच करिए और जूम करने के लिए Alt + V + Z यानी कि Alt V Z को प्रेस करिए। तो इधर देखिए जूम का ऑप्शन हमारे सामने आ जाएगा। अब यहाँ पर दो शॉर्टकट हैं। देखिए यहाँ पर आप डाउन या अप एरो का यूज़ करके किसी भी ऑप्शन पर पहुँच सकते हैं। इसके बाद इंटर को प्रेस कर सकते हैं तो ये बगैर माउस के आप जूम कर सकते हैं। यहाँ पर एक बात और ध्यान में रखना है, ये जो लास्ट वाला ऑप्शन है कस्टम का, तो इसमें आप अपने अकॉर्डिंग स्क्रीन को जूम कर सकते हैं। और अगर यहाँ पर आप Alt + F को प्रेस करेंगे तो देखिए हम Alt के साथ F को प्रेस करते हैं तो ये फिट सिलेक्शन वाला ऑप्शन सेलेक्ट हो चुका है। इसके बाद हम सिंपली इंटर को प्रेस कर देते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने बगैर माउस का यूज़ किए हुए स्क्रीन को कितनी आसानी से जूम कर लिया है। इसके बाद दूसरी शॉर्टकट की है कॉलम को ऑटोमेटिक एडजस्ट करने की। तो देखिए जैसे फॉर एग्जांपल अभी हम अपना नाम गुफरान टाइपिस्ट PC यहाँ पर टाइप करते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए अभी ये कॉलम के बाहर जा रहा है, तो बिना माउस को टच किए हुए इसको पूरे कॉलम में एडजस्ट कैसे करेंगे। देखिए पहले इसी पर कर्सर को रखना है। इसके बाद अपने कीबोर्ड से Alt + H + O + I यहाँ पर आपको Alt दबा के छोड़ देना है और जस्ट H O और I को प्रेस करना है। बस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हमारा कॉलम बगैर माउस के कितनी आसानी से एडजस्ट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों अगली जो शॉर्टकट की लेकर आ रहा हूँ वो है symbol की। तो जैसे आपको कोई भी symbol लेना हो तो अपने कीबोर्ड से Alt + I + S यानी कि Alt I S को प्रेस करना है। बस यहाँ पर आप देखेंगे कि ढेर सारे symbol आ चुके हैं। स्क्रॉल डाउन करके आप यहाँ से किसी भी symbol को सिलेक्ट करके इंसर्ट कर सकते हैं। अब जैसे हम किसी एक symbol को सिलेक्ट करते हैं, इसके बाद एक दो बार इंटर प्रेस कर देना है। बस यहाँ पर आप देखेंगे कि ये symbol बगैर माउस के हमने कितनी आसानी से मेंशन कर लिया है। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.